Hello guys, welcome to my channel. Friends, आज के लेसन में हम लोग जानेंगे mechanical Brake Mechanism के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और जानते हैं मोटर व्हीकल में जो यूज होता है mechanical Brake, उसके मैकेनिज्म को जानते हैं और समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स, Mechanical Brake Mechanism को जानने से पहले हम ये जानते हैं कि types of brake of motor vehicle. Motor vehicle में कितने टाइप्स के brake यूज किया जाता है। देखिए, मेनली मोटर व्हीकल में हम लोग दो टाइप के brake यूज करते हैं। पहला होता है mechanical Brake, दूसरा पावर brake. पहला होता है mechanical Brake और दूसरा होता है पावर brake. ठीक है, अभी क्या है कि पावर brake के भी 5 टाइप होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो पहला होता है हाइड्रोलिक brake, दूसरा एयर brake, तीसरा होता है वैक्यूम brake, चौथा इलेक्ट्रिक brake और पांचवा होता है हाइड्रोस्टैटिक्स brake. ठीक है, तो आज के लेसन में हम लोग जानेंगे mechanical Brake System के बारे में कि mechanical Brake जो है मोटर व्हीकल में कैसे काम करता है। ठीक है, उसके मैकेनिज्म को आज के लेसन में हम लोग जानेंगे और समझेंगे। ठीक है, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि brake का हम यूज क्यों करते हैं, किसी भी गाड़ी में brake कब लगाते हैं और क्यों लगाते हैं। brake का हम लोग यूज गाड़ी को स्लो करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए या फिर रोकने के लिए यूज करते हैं। ठीक है, uses of brake to slow और कंट्रोल और स्टॉप the vehicle. गाड़ी को धीरे या कंट्रोल या रोकने के लिए हम लोग brake का अप्लाई करते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं mechanical Brake System के बारे में। ठीक है, देखिए mechanical Brake जो होता है, in this type of brake system when the brake pedal press, cam moves by linkage, then attach the brake shoe with brake drum. इस प्रकार के brake system में, mechanical Brake System में क्या होता है कि जब हम brake pedal को प्रेस करते हैं, ठीक है, जब हम brake pedal को जब हम प्रेस करते हैं तो क्या होता है कि brake drum के अंदर जो कैम बना होता है वो घूमता है, घूम जाता है लिंकेज की सहायता से, ठीक है। जिससे क्या होता है कि इसके अंदर का जो ब्रेक शू है वो brakedrum में को अटैच कर जाता है, brakedrum को पकड़ लेता है, ठीक है। ब्रेक शू क्या करता है कि brakedrum के साथ चिपक जाता है, ठीक है, अटैच हो जाता है, जिससे कि गाड़ियां हमारी धीरे होती है या तो फिर रुक जाती है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो mechanical Brake System में क्या होता है, in this type of brake system when the brake pedal pressed, cam moves by linkage, then attach the brake shoe with brake drum. Clear है? अब चलिए यहां दो ड्राइंग किया हुआ है, ठीक है, ड्राइंग ए और ड्राइंग बी। सबसे पहले हम ड्राइंग ए को समझते हैं, उसके बाद ड्राइंग बी को जानेंगे, ठीक है। अभी देखिए ड्राइंग ए में Mechanical Brake के सिस्टम को बनाया गया है, डायग्राम को बनाया गया है, उसको जानते हैं, उसको समझते हैं, ठीक है। उसके बाद हम इसके अंदर, इस brakedrum के अंदर कैसे वर्क करता है उसके मैकेनिज्म को इस फिगर के सहायता से हम समझने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम इस डायग्राम को समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ क्या है, ये जो आप देख रहे हैं इस फिगर में, इस ड्राइंग में, ये क्या है, brake pedal है। ये क्या है, brake pedal, this is brake pedal, clear है। और ये चारों व्हील है, ठीक। अब इस व्हील के अंदर जो है, इसको जो देख रहे हैं, ये और ये, ये और ये दोनों ब्रेक शू है, ठीक है। और इसको बोलते हैं हम स्प्रिंग। और ये जो बीच वाला जो देख रहे हैं इसको बोलते हैं हम कैम, ठीक। तो देखिए ये जो brake pedal हुआ, ठीक है, और ये जो देख रहे हैं जॉइंट, इसको हम लिंकेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, लिंकेज, ठीक है। ये brake pedal हुआ और ये लिंकेज हुआ। लिंकेज जो है, हम यहाँ लिंकेज को हम क्या देख रहे हैं कि ये brake रॉड से कनेक्ट है, ये लिंकेज, ठीक है, हर एक दूसरे से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ होता क्या है, mechanical Brake System में क्या होता है, मैकेनिकल Brake में क्या होता है कि जब कभी भी हम brake pedal को प्रेस करते हैं, जैसे कि यहाँ पर brake pedal है, अब इस brake pedal को क्या करेंगे, brake से, पैर से, फुट से उसको हम प्रेस करेंगे, ठीक है। तो प्रेस करने के बाद क्या होगा कि इसका, इस brake pedal का कनेक्शन रॉड से, brake रॉड से होता है, जो brake रॉड कनेक्ट होता है इस रॉड से, नीचे वाले रॉड से, ठीक है।
यहां हम क्या किए कि brake pedal को प्रेस किए। अब ये लिंकेज की सहायता से ये लीवर जो है, brake लीवर, यहां ये brake लीवर जो है, ये लिंकेज जो है ये आगे की ओर मूव करता है, 90 डिग्री डायरेक्शन में ये मूव करता है यहां पे, ठीक है। और इसके अंदर जो है जो कैम होता है वह अपने पोजीशन से घूम जाता है, ठीक है, लिंकेज की सहायता। जैसे brake pedal हम प्रेस करेंगे और लिंकेज में प्रेशर पड़ेगा, फोर्स लगेगा और वो 90 डिग्री के डायरेक्शन में ये मूव करेगा, ठीक है। और उसका लीवर, brake लीवर, और brake लीवर जैसे ही 90 डिग्री की पोजीशन में अगर मूव करेगा तो अंदर जो बने हुए जो कैम है वो रोटेट होगा, ठीक है। अब वो जो रोटेट होगा, रोटेट होने से क्या होगा कि इसके दोनों साइड में, इसके दोनों साइड में जो ब्रेक शू है वो ब्रेक शू भी मूव करेगा। अभी क्या है कि इसको समझाने के लिए अभी देखिए, जैसे कि ये है, ठीक है, और इस दोनों के बीच में सपोज ये देखिए, ऐसा समझिए, ये मेरा हाथ एक ब्रेक शू है, क्लियर है, और ये भी, ये दोनों हाथ सपोज इमेज कीजिए, ये दोनों हाथ मेरा ब्रेक शू है, ठीक है। अब ये बीच में जो है इसको हम बोलते हैं कैम, ठीक है, ये इस पोजीशन में है, ऑन the position में है, ठीक। अब क्या है कि ये कैम का कनेक्शन किससे है, लिंकेज से, और लिंकेज का कनेक्शन किससे है, brake pedal से। तो brake pedal जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो क्या होगा, लिंकेज ऑन पोजीशन से रोटेट होगा, इस डायरेक्शन में रोटेट होगा, ठीक है, इस डायरेक्शन में, ठीक। अभी क्या है कि इस डायरेक्शन में रोटेट होने से क्या हो रहा है, क्या देख रहे हैं, इस डायरेक्शन में रोटेट होने से, ऐसे इस डायरेक्शन में रोटेट होने से हम क्या देख रहे हैं कि ये जो दोनों जो ब्रेक शू है वो मूव करता है और क्या, और ये brakedrum में चिपक जा रहा है, that means brake drum से अटैच हो जा रहा है। तो जैसे ही ब्रेक शू अगर brakedrum को अटैच करेगा, ठीक है, पकड़ेगा, तो ठीक गाड़ी हमारी धीरे होगी या फिर रुक जाएगी, brake लग जाएगा, क्लियर है। तो चलिए इसको और भी क्लियर तरीके से समझने के लिए अब हम चलते हैं ड्राइंग बी को समझते हैं, ठीक है। Mechanical Brake Mechanism को इसमें और भी अच्छी तरह से समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ जो है इस फिगर में हम क्या देख रहे हैं कि इसी का डिटेल एक्सप्लेनेशन है इस फिगर में, ड्राइंग किया गया है बड़ा करके, ठीक है, इसको समझिए। इसमें हम क्या देख रहे हैं कि ये जो देख रहे हैं ये बीच में ये इसको हम बोलते हैं कैम, इसको क्या बोलते हैं, एक मिनट, इसको बोलते हैं हम कैम, इसको क्या बोलते हैं, कैम, ठीक है। ये जो बीच में जो देख रहे हैं इस तरह से, इसको बोलते हैं हम कैम, ठीक। पहले एक एक करके पार्ट्स के बारे में समझ लीजिए, फिर कैसे काम करता है उसको समझाएंगे, ठीक। इस बीच वाले को जो है उसको बोलते हैं हम कैम, ठीक है। और ये जो देख रहे हैं आप, ये और ये दोनों हो गया ब्रेक शू, ठीक है। और ये हुआ स्प्रिंग, और इस ये जो बाहर वाले को जो देख रहे हैं ये हुआ brakedrum, brakedrum, ठीक है। अभी देखिए यहां क्या है कि कैम जो है इस पोजीशन में है, ऑन पोजीशन में। जब कैम ऑन पोजीशन में रहता है तो वो ऐसे रहता है, इस तरह से स्ट्रेट रहता है, स्ट्रेट डायरेक्शन में, ठीक है। अब क्या है कि इस लिंकेज का कनेक्शन, इस कैम का कनेक्शन किससे है, इस कैम का कनेक्शन किससे है, इस कैम का कनेक्शन किससे है भाई, लिंकेज से है, ठीक है। अब ये इस लिंकेज का फिर कनेक्शन किससे है, तो brake pedal से। तो जैसे ही हम brake pedal को प्रेस करेंगे तो कैम क्या होगा कि यहां जो देख रहे हैं ये 90 डिग्री की ओर खींचेगा, पुल करेगा, ठीक है। तो जैसे ही ये 90 डिग्री की ओर जो पुल करेगा तो ये जो कैम है उसका पोजीशन गौर से देखिए, अगर ये ऑन पोजीशन में है, जब हम brake प्रेस नहीं कर रहे हैं तो इस पोजीशन में रहेगा। अब उसके बाद जब हम brake प्रेस करेंगे, जब brake अप्लाई करेंगे तो इसका पोजीशन क्या हो जाएगा, ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, मूव करेगा। अभी गौर से देखिए ध्यान से, अभी ये जो है कैम अगर इस तरह से रोटेट करेगा तो क्या होगा, इसके साथ जो अटैच ब्रेक शू है और इसके साथ जो अटैच ब्रेक शू है, दोनों बगल में जो उसका जो ब्रेक शू है, कैम बीच में है और दोनों साइड में जो ब्रेक शू है, तो जब कैम इस रोटेट करेगा, that means ये clockwise direction, anti clockwise direction, anti clockwise direction में जब वो रोटेट करेगा, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसा हुआ, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जैसे ही brake हम प्रेस करेंगे तो ये जो कैम जो इस तरह से रोटेट जो करेगा तो क्या होगा, हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि इससे अटैच है ब्रेक शू, इससे अटैच है ब्रेक शू, ये ब्रेक शू भी क्या होगा, पुश होगा। ब्रेक शू क्या होगा, ब्रेक शू पर प्रेशर लगेगा और ब्रेक शू को प्रेस करेगा और ब्रेक शू क्या होगा कि brakedrum को अटैच कर दे जाएगा, brakedrum में चिपक जाएगा, ठीक है, brakedrum को पकड़ लेगा। तो इससे क्या होगा कि brake drum को जैसे ही पकड़ेगा, जैसे ही अटैच होगा brake drum में, तो गाड़ियां हमारी धीरे होगी, गाड़ियां हमारी रुक जाएगी। That means हम कहेंगे कि उस पोजीशन में brake अप्लाई हो रहा है। क्लियर है? तो कैम का पोजीशन ये हुआ, ठीक है, ऑन पोजीशन, और जैसे ही हम brake अप्लाई करेंगे तो कैम इस तरह से रोटेट होगा। अब जैसे ही ये इस डायरेक्शन में रोटेट होगा तो हमारा ये जो देख रहे हैं आप ब्रेक शू, ये जो ब्रेक शू है, ये ब्रेक शू, ये ब्रेक शू वो प्रेस लगेगा, प्रेशर लगेगा और ये ब्रेक शू भी रोटेट होगा। और रोटेट जैसे ही होगा ना तो क्या होगा, इस ड्रम पे जाके चिपक जाएगा, इस brake drum पे जाके पकड़ लेगा, ठीक है, brake drum को अटैच कर लेगा, ठीक है। ये दोनों ब्रेक शू, अब ये दोनों ब्रेक शू जब brake drum को पकड़ेगा तो क्या होगा कि गाड़ियां हमारी स्लो हो जाएगी, धीरे हो जाएगी। क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आया? एक बार फिर समझने का कोशिश कीजिए। देखिए जस्ट लाइक इसी चीज को हम यहां समझाए हुए हैं, इसी चीज को इस कैम के पोजीशन को समझिए, ठीक है, तो आपको ये brake, mechanical Brake के सारे मैकेनिज्म को समझ में आ जाएगा। क्योंकि हमारा mechanical Brake System में सबसे इंपॉर्टेंट रोल है लिंकेज का और ये कैम का। क्लियर है? <clears throat> तो कैम जब तक रोटेट नहीं करेगा तब तक brake नहीं लगेगी। क्लियर है? तो देखिए सबसे पहले फिर से इसको समझिए, ए को, डायग्राम ए को समझने का कोशिश कीजिए, फिर बी को समझेंगे। ए में क्या हम देख रहे हैं कि ये brake pedal हुआ हमारा, ये क्या है, brake pedal हुआ, और ये brake रॉड हुआ, ठीक है, brake लीवर वगैरह है, ठीक, और ये लिंकेज है, ये लिंकेज है, ठीक, ये लिंकेज है, ठीक है। तो लिंकेज से ये अटैच है, हर लिंक से अटैच है, यहाँ लिंकेज है, ये भी लिंकेज है, ये भी लिंकेज है, ठीक है। और ये जो रॉड देख रहे हैं वो brake रॉड है। क्लियर है? <clears throat> अभी क्या है कि brake को जैसे ही हम यहाँ पे अगर हम प्रेस डालेंगे तो क्या होगा कि ये प्रेशर इस लिंकेज के सहायता से ये जो रॉड जो देख रहे हैं ये 90 डिग्री के डायरेक्शन में मूव करेगा, मतलब आगे की ओर, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो brake pedal को जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो ये जो रॉड है ये आगे की ओर मूव करेगा। अभी क्या है कि आगे की ओर मूव करने से क्या होगा कि ये जो लिंकेज है ये भी दोनों भी आगे की ओर प्रेशर जाएगी, आगे की ओर मूव करेगी, ठीक है, ये भी, ये भी, ये भी दोनों आगे की ओर बढ़ेगी। अभी क्या है कि जो दोनों आगे की 90 डिग्री के डायरेक्शन में जो वो ये रॉड जो आगे की ओर बढ़ेगा brake रॉड, तो क्या होगा कि अंदर का जो है कैम ये रोटेट होगा। ये अगर 90 डिग्री के पोजीशन में है, इस तरह से है, तो जैसे हम brake लगाएंगे तो लिंकेज के सहायता से ये जो कैम है ये मूव हो जाएगा। कैसा, कैसे, तो इस डायरेक्शन में।
अभी क्या है कि इसके साथ अटैच है ब्रेक शू। भाई अगर ब्रेक शू, अब ब्रेक शू, दोनों ब्रेक शू के बीच में क्या लगा हुआ है, ऊपर और नीचे ब्रेक स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही brake लगाएंगे तो ये रोटेट होगा और ये जो ब्रेक शू है brake drum को पकड़ लेगा, जिससे कि हमारा brake लग जाएगा। फिर उसके बाद जैसे अगर brake को हम छोड़ेंगे तो फिर क्या होगा कि ये कैम फिर से अपने पोजीशन में आ जाएगा, स्ट्रेट डायरेक्शन में, स्ट्रेट डायरेक्शन में वो फिर से वो कैम आ जाएगा, ठीक है। और फिर से कैम आ जाएगा और ये ब्रेक शू अपने पोजीशन में आ जाएगा। That means brake drum में जो अटैच होता है उसको छोड़ के अपने पोजीशन में आ जाएगा ब्रेक शू भी, ठीक है। तो क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आ रहा है आपको? <clears throat> तो ऑन पोजीशन में कैम का पोजीशन क्या होता है, स्ट्रेट डायरेक्शन में सीधा होता है, ठीक है। और जैसे हम brake अप्लाई करेंगे brake pedal पे तो brake का पोजीशन क्या होगा, मूव करेगा, कैम जो है मूव करेगा। और कैम से अटैच क्या होता है, अपना ब्रेक शू। और यही ब्रेक शू क्या होता है कि जो brake, ये brakedrum को brakedrum पे अटैच हो जाता है, brakedrum को पकड़ लेता है, जिससे कि हमारा brake अप्लाई होता है। और brake अप्लाई होते ही हमारी गाड़ी क्या होती है, धीरे होती है और स्लो होती है और कंट्रोल होता है, that means stop, रुक जाती है, ठीक है। तो यही होता है हमारा brake, mechanical brake system का मैकेनिज्म। बहुत आसान है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ठीक है फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं रिमाइंड कर दे रहा हूँ। देखिए types of brake of motor vehicle, ठीक है। मोटर व्हीकल में जो brake system के जो टाइप होते हैं वो मेनली दो टाइप के होते हैं। एक होता है mechanical Brake, ठीक है, दूसरा होता है पावर brake, ठीक है। अभी ये देखिए पावर brake के भी मेनली 5 टाइप होते हैं। पहला होता है हाइड्रोलिक brake, दूसरा होता है एयर brake, तीसरा वैक्यूम brake, चौथा होता है इलेक्ट्रिक brake, ठीक है, और पांचवा होता है हाइड्रोस्टैटिक brake, ठीक है। तो आज के लेसन में हम लोग जाने हैं किसके बारे में, तो mechanical Brake system के बारे में, mechanical Brake के मैकेनिज्म को समझे हैं और जाने हैं, ठीक है। तो mechanical Brake में क्या होता है फ्रेंड्स कि in this type of brake system when the brake pedal pressed, जब इस प्रकार के mechanical Brake system में क्या होता है कि जब हम brake pedal को प्रेस करते हैं तो cam moves by linkage, linkage के द्वारा, है ना, कैम मूव करता है, ठीक है। Then attach the brake shoe with brake drum, तो उसके बाद क्या होता है कि ब्रेक शू जो है वो brakedrum को अटैच कर लेता है, ब्रेक शू जो है brakedrum के साथ अटैच हो जाता है, ठीक है। तो जैसे ही ब्रेक शू brakedrum के साथ अटैच होगा तो गाड़ियां हमारी धीरे या रुक जाएगी। क्लियर है फ्रेंड्स?
तो फ्रेंड्स, आज के लेसन में हम लोग जाने हैं और समझे हैं mechanical Brake System के मैकेनिज्म को, कि mechanical Brake System का जो मैकेनिज्म है वो क्या होता है, कैसे mechanical Brake काम करता है मोटर व्हीकल में। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको आज के लेसन में आज के वीडियो समझ में आया होगा। तो अगर फ्रेंड्स आज के लेसन में mechanical Brake Mechanism के बारे में अगर आपको समझ में आया हो और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. Thank you very much.